आप सभी का स्वागत है। और देखिए, आप सभी के सामने मैंने इस जगह निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। निफ्टी के चार्ट को अगर आप देखोगे तो मार्केट में एक ज़बरदस्त तेज़ी हमको देखने को मिली, क्योंकि देखिए जो लेवल मैं आपको बता के गया था ना, बिल्कुल मार्केट उसी लेवल के हिसाब से काम करता हुआ दिखाई दिया। देखिए, मैंने आपको बताया था कि जब भी मार्केट आपका इस जगह उनतालीस हज़ार छः सौ को पार करता है तो हम बिल्कुल इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं। और हमने आपको ये भी बताया था कि अगर मार्केट नीचे मिलता भी है तो नीचे भी हम सीई बाइंग करके चल सकते हैं, क्योंकि देखिए अपॉर्चुनिटी तो आपको नीचे ही देखने को मिलेगा ना, मार्केट में ऊपर की साइड अपॉर्चुनिटी नहीं है, नीचे की साइड है। और ऊपर की साइड अगर आप देखो तो इसने जो कहीं ना कहीं हाई मारा था वो आपको मैं याद दिखाना चाहूँगा, जो आपका हाई मारा था उनतालीस हज़ार आठ सौ सत्तर के समथिंग, यानी नीचे के लेवल से अगर आप देखोगे तो नीचे के लेवल से आपको 270 पॉइंटों का अच्छा खासा मूव हमको देखने को मिला। अब देखिए, इस कॉल को मैंने अपने Telegram चैनल पर भी पब्लिश किया था, अपने Telegram चैनल पर भी दिया था। आप देखोगे कि इस कॉल को जो मैंने दिया था वो इस जगह देखिए तीन सौ रुपये पे दिया था, तीन सौ रुपये पे। इसका लॉजिक क्या था, क्योंकि मुझे पता था कि भाई मार्केट कहीं ना कहीं इस लेवल पे सपोर्ट लेगा, उनतालीस हज़ार छः सौ पे एक सपोर्ट लेगा, क्योंकि जो डेटा मैंने आपको बताया था एफ आई एस और डी आई एस का डेटा देख के बताया था, उसमें भी देखिए कहीं ना कहीं इस प्राइस पे एक अच्छा खासा सपोर्ट बनते हुए दिखाई दे रहा था। और तीन सौ रुपये से इसने जो हाई मारा वो थ्री एट्टी नाइन के आसपास का हाई मारा, यानी नीचे के लेवल से अगर आप देखो ना जबरदस्त प्रॉफिट हमको देखने को मिला। स्टॉप लॉस कितना था, सिर्फ 20 पॉइंट का। तो Telegram चैनल का तो लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखे गया। अब देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि मैंने अपनी वीडियो में क्या बता के रखा था, जिससे आप भी सीख सको, आप भी समझ सको, और फिर वीडियो में आगे बात करेंगे।
कैंडल का जो टाइम फ्रेम होगा वो पंद्रह मिनट का होगा, ठीक है। पंद्रह मिनट का आपको चार्ट देखना है। जैसे ही मार्केट देखिए इसके ऊपर इस टाइप से निकलना चाहिए। अभी तक क्या हो रहा है कि मार्केट इस जगह से आया, कंसोलिडेट किया, नीचे की साइड आया और ये एक रेंज में आपको काम करते हुए दिखाई दे रहा है। अब देखिए रेंज में अगर ये इस ऊपर की साइड पार कर जाता है, यानी उनतालीस हजार छह सौ का अगर ये पार कर जाता है तो हम इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं। फिर देखिए इसमें हमारा टारगेट क्या होगा, टारगेट की बात कर लेते हैं। तो पहला टारगेट देखिए इसमें जो आपको देखने को मिलेगा वो सबसे पहले देखिए उनतालीस हजार सात सौ का देखने को मिलेगा। दूसरा टारगेट होगा आपका उनतालीस हजार आठ सौ दस का और लास्ट टारगेट आपका होगा उनतालीस हजार नौ सौ पचास रुपये का, क्योंकि ये
तो बिल्कुल हमारे देखिए इस जगह दो टारगेट हिट हो चुके हैं, और इसलिए मैं बोलता हूं कि लेवल टू लेवल काम कीजिए, बढ़िया पैसा बनता है। अब देखिए मार्केट में बड़े चार्ट पे बड़े पैटर्न के बारे में बात करते हैं। देखिए इस जगह मैं वन डे का चार्ट ओपन करता हूं। मैं हमेशा बोलता हूं कि लॉजिक के साथ काम कीजिए, बिना लॉजिक के साथ काम करोगे पैसा नहीं बनता। अब देखिए सबसे पहले तो अगर आप देखोगे तो ये वन डे का चार्ट आपको दिखाई दे रहा है। अभी देखिए इसने क्लोजिंग कहाँ पे दिया है, अगर हम क्लोजिंग की बात करें तो उनतालीस हज़ार आठ सौ पाँच रुपये का इसका क्लोजिंग आपको दिखाई दे रहा है, यानी ये क्लोजिंग प्राइस है। नीचे की साइड अगर हम लो की प्राइस की बात करते हैं तो इसका जो लो दिखाई देता है वो उनतालीस हज़ार उनतालीस हज़ार कितने का है, चार सौ सात का ये लो है। ये क्या है, ये इसका लो आपको दिखाई दे रहा है, ये नीचे वाला। और हाई क्या मारा है इसने, उनतालीस हज़ार आठ सौ साठ या सत्तर का आप मान सकते हो। अब देखिए इसमें हम काम कैसे कर सकते हैं। आज का जो कैंडल बना है ना, कैंडल में देखिए क्या खास बात है, ये कैंडल बना है लेकिन नीचे की साइड अगर आप देखो तो नीचे की साइड आपको बिक नहीं देखने को मिलेगी, ऊपर की साइड आपको बिक दिखाई दे रही है। यानी जो आपका ग्रीन कैंडल बना है उस ग्रीन कैंडल में क्या हो रहा है कि नीचे की साइड आपको बिक नहीं है। देखिए नीचे की साइड क्या नहीं दिखाई दे रहा, बिक नहीं दिखाई दे रहा, यानी नीचे जैसे ही ओपनिंग इसने दिया था तो वहां से एक बढ़िया रिकवरी हमको देखने को मिली और मार्केट ने ऊपर की साइड क्लोजिंग दिया। लेकिन अब सवाल आता है कि जो इसका हाई है, अगर जब मार्केट अपने हाई को क्रॉस कर देता है तो हमको और अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि इसका जो हाई दिखाई दे रहा है वो उनतालीस हज़ार आठ सौ, यहाँ पे हम साठ का हाई लगा लेते हैं, सत्तर का हाई लगा लेते हैं, ठीक है। तो अब देखिए हम इसमें काम कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए कि मार्केट आज का दिन देखिए ये लेवल है, ठीक है, अपने लेवल के ऊपर गया और लेवल के ऊपर जाने के बाद अपने हाई को क्रॉस किया, यानी जो इसका जो हाई है उसको जैसे ही ये क्रॉस करेगा तो हम उसमें सिक्की बाइंग करके चल सकते हैं, यानी हम सिक्की में काम करके चल सकते हैं। क्योंकि मुझे अभी भी उम्मीद है कि ये अपने हाई को पार करता है तो इसमें जो तेज़ी देखने को मिलेगी वो इस जगह देखिए 150 पॉइंटों से लेके आपको 300 पॉइंटों की तेज़ी देखने को मिल सकती है अगर ये अपने हाई को क्रॉस करता है तो। अब चलिए बात कर लेते हैं कि हमारा टारगेट क्या होगा। तो पहले टारगेट की देखिए हम बात कर लेते हैं इस जगह की पहला टारगेट देखिए हम कहाँ पे बाइंग करेंगे वो मैं आपको समझा देता हूँ कि आपका जो आपको बाइंग करना है कॉल वो उनतालीस हज़ार आठ सौ सत्तर के ऊपर ही करना है, यानी इस प्राइस के ऊपर आपको सीई बाइंग करना है, ठीक है। फिर हमारा देखिए टारगेट क्या होगा। तो पहले टारगेट की अगर हम बात करते हैं, पहला टारगेट जो आपका होगा वो इस जगह उनतालीस हज़ार उनतालीस हज़ार नौ सौ बीस का होगा। लास्ट टारगेट की बात करें तो लास्ट टारगेट आपका नहीं, सेकंड टारगेट आपका जो होगा वो उनतालीस हज़ार नौ सौ का होगा और लास्ट टारगेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे चालीस हज़ार सौ का होगा, ठीक है। ये टारगेट आपको देखने को मिलेंगे मार्केट के अंदर अगर इसके ऊपर मार्केट निकल जाता है, यानी Bank Nifty निकल जाता है। अब देखिए आज का लाइक का टारगेट भी रखते हैं, क्योंकि आप सभी लोग काफ़ी बढ़िया लाइक करते हो वीडियो को। तो आज का लाइक का टारगेट देखिए लालच बढ़ते जा रहा है, तो मुझे लगता है कि पंद्रह सौ लाइक काफ़ी होते हैं। आज के दिन पंद्रह सौ लाइक आप इस जगह कंप्लीट कर सकते हो। और आपके मन में जो भी सवाल है मुझे कमेंट कीजिए। बाकी फ्री Telegram चैनल का तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने एक जगह ऑप्शन चेन ओपन किया। देखिए ऑप्शन चेन का डेटा में मैं सबसे पहले आपको जो इस जगह बताता हूँ वो हमेशा मैं आपको बताता हूँ कि ऑप्शन चेन के डेटा में आपको देखना चाहिए कि एक्सपायरी कौन सा है। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि आठ तारीख का एक्सपायरी है, आठ सितंबर का एक्सपायरी है और कल के मूवमेंट में देखिए हमको कैसे काम करना चाहिए। अब देखिए सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि अगर मार्केट ऊपर की साइड ओपन हो जाता है तो ये एक आपका रजिस्टेंस लेवल है।
जो कि आपका चालीस हज़ार चालीस हज़ार का एक बड़ा रेजिस्टेंस लेवल हमको इस जगह देखने को मिल जाता है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो सत्ताईस लाख के समथिंग का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट देखने को मिलता है, ठीक है। अब सबसे बात करते हैं कि भाई नीचे की साइड क्या सपोर्ट है, तो नीचे की साइड अभी जो हमको सपोर्ट दिखाई देता है वो कहीं ना कहीं देखिए इस जगह उनतालीस हज़ार तीन सौ का दिखाई देता है, ठीक है। ये हमारा एक अच्छा खासा सपोर्ट है। नौ लाख के समथिंग, चार सात लाख के समथिंग का इस जगह ओपन इंटरेस्ट है और नीचे की साइड है उनतालीस हज़ार पे भी अगर आप देखो तो बीस लाख का है और बगल में अगर हम बात करें तो उनतालीस हज़ार पाँच सौ, यानी इस लेवल पे भी एक अच्छा खासा सपोर्ट है, ठीक है। फर्स्ट नंबर का आपको ये देखने को मिलेगा और सेकंड नंबर का जो सपोर्ट देखने को मिलेगा वो उनतालीस हज़ार नौ सौ का, ठीक है। ये आपका सेकंड नंबर का। तो ये दो सपोर्ट आपको नीचे की साइड देखने को मिलते हैं। मार्केट अगर नीचे की साइड ओपन होता है तो अभी हमको अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी उनतालीस हज़ार तीन सौ के समथिंग। अब जैसे कि मैंने आपको बोला है कि मार्केट अपने हाई के ऊपर निकलता है, यानी इस जगह उनतालीस हज़ार आठ सौ के ऊपर निकल जाता है तो हमको 150 से लेके 300 पॉइंटों की तेज़ी देखने को मिल सकती है। उस 300 पॉइंटों में मुझे चालीस हज़ार के ऊपर दिखाई दे सकता है Bank Nifty, ठीक है। Bank Nifty चालीस हज़ार के ऊपर दिखाई दे सकता है, लेकिन अपने लेवल को पार करेगा उसके बाद ही फिर जो इसमें मूवमेंट देखने को मिलेगा वो मैंने आपको बता ही दिया है। सभी के सामने इस जगह फाइव मिनट का चार्ट ओपन किया है, ठीक है। आराम से देखिए, क्योंकि पैसे की बात है, जब पैसे की बात आती है तो हमको एक एक बात काफ़ी अच्छे से समझना चाहिए। अब देखिए, उससे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए angel Zerodha UPStox Alice Blue I I F L के साथ और ज्वाइन हो जाइए हमारे पेड ग्रुप में, जिसमें निफ्टी, Bank Nifty और स्टॉक के कॉल आप सभी को दिए जाते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है फ्री Telegram चैनल का। कि जैसे जैसे मार्केट आपका ऊपर की साइड जाता है वैसे वैसे हमको डर भी लगता है कि मार्केट कहीं नीचे ना आ जाए, कहीं नीचे आकर हमारा लॉस ना करा दे। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, आपका ये अभी तक ये सपोर्ट का लेवल था, ठीक है। उसके बाद इसमें एक तेज़ी देखने को मिली और मार्केट कितना तेज़ी आपको दिखाई दिया इस लेवल तक, ये वाला जो लेवल आपको दिखाई दे रहा है इस लेवल तक मार्केट ने एक अच्छी तेज़ी दिखाई दी। यानी अगर हम इस लेवल को आगे लेके चलते हैं तो ये हमारा निकल के आता है इस जगह उनतालीस हज़ार दो सौ का, ठीक है, उनतालीस हज़ार दो सौ। जैसे मैंने इस जगह बताया था ना कि हाँ भाई नीचे आता है तो बिल्कुल सीई बाइंग करो, नीचे आता है तो बिल्कुल सीई बाइंग करो, कोई घबराने वाली बात नहीं है। बस मार्केट अपने उनतालीस हज़ार के नीचे नहीं जाना चाहिए। अगर इसके आसपास भी मिलता है तो हमको सीई ही बाइंग करके चलना है, ठीक है। मंदी आपको कब देखने को मिलेगी, जब ये उनतालीस सौ को नीचे पार कर जाएगा। तो इस लेवल पे अगर मिलता है तो हम सीई बाइंग करेंगे, नीचे के लेवल पे मिलता है बाइंग करके चल सकते हैं, क्योंकि देखो नीचे की साइड अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे भी अगर आप देखो आपको याद होगा कि इस जगह मैंने एक सितंबर दो सितंबर के आसपास मैंने कॉल दिया था, वहाँ से अगर आप देखो तो ज़बरदस्त तेज़ी हमको देखने को मिली, पूरी ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली थी। Telegram चैनल पे जो कॉल दिया था मैंने। अब देखिए इस जगह हम समझ लेते हैं कि मार्केट इस लेवल पे आया, उनतालीस हज़ार दो सौ के लेवल पे आया, थोड़ा कंसोलेट किया, कंसोलेट किया, कंसोलेट किया और फिर ऊपर निकल गया, ठीक है, यानी अपने हाई के ऊपर निकल गया। फाइव मिनट का कैंडल देखेंगे इसमें, किसका देखेंगे, क्योंकि हमने इस जगह फाइव मिनट का कैंडल लगा के रखा है, ठीक है। तो सिंपल सा मैं फिर से समझाता हूँ, मार्केट नीचे आया, कंसोलेट किया, ऊपर जाता है तो हम इसके हाई पे बाइंग करके चल सकते हैं, सीई बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है। कंडीशन इतने में इतना ही है कि इस प्राइस के नीचे नहीं जाना चाहिए, बस इस प्राइस के नीचे नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल सीई बाइंग करके चल सकते हैं। क्योंकि देखिए मार्केट अगर ये नीचे आता है ना, यहाँ पे अगर आप देखो तो इस टाइप का पैटर्न बनना है। अगर ये नीचे आता है तो एक तो ऊपर अपॉर्चुनिटी मिलेगी भाई पीई बाइंग करने की, अगर ये नीचे ब्रेक करता है, लेकिन नीचे सीई बाइंग करने की भी अपॉर्चुनिटी है। तो फिर टारगेट की बात करते हैं, टारगेट क्या देखने को मिलेगा, तो पहले टारगेट की तो बात कर लेते हैं, उनतालीस हज़ार तीन सौ दस का पहला टारगेट होगा, उनतालीस हज़ार चार सौ तीस का होगा और लास्ट टारगेट उनतालीस हज़ार पाँच सौ चालीस का होगा। यानी इन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम कर सकते हैं। लॉजिक मैंने आपको समझा ही दिया है। वीडियो अच्छी लग रही है तो बिल्कुल लाइक करके चलिए। अगर ये अपने लेवल को ब्रेक करता है तो कैसे काम करना है, पंद्रह मिनट का चार्ट देखेंगे उसके लिए। जो मैंने पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन किया है, इस जगह देखिए ये पंद्रह मिनट का चार्ट है आपके सामने, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, बिल्कुल देखिए ध्यान से देखिए क्या दिखाई दे रहा है। शुरुआत में इसमें तेज़ी देखने को मिली नीचे के लेवल से, फिर आप देखोगे ना तो एक जे वाला प्राइस आपको दिखाई देता है। इस प्राइस को देखिए मैं इस जगह एक लाइन ओपन करता हूँ और ये प्राइस आपका निकल के आता है उनतालीस हज़ार सात सौ का, उनतालीस हज़ार सात सौ का प्राइस निकल के आता है। फर्स्ट टाइम इसने इस जगह सपोर्ट लिया, देखिए ये सपोर्ट लिया, फिर इसने इसी लेवल को सपोर्ट लिया, फिर इस लेवल को इसने सपोर्ट लिया और अभी भी इसने इसी लेवल को सपोर्ट लिया। और ऊपर की साइड आप देखोगे तो ऊपर की साइड उनतालीस हज़ार आठ सौ, ठीक है, यानी हम कहीं ना कहीं मान के चलते हैं आपका ये सौ पॉइंटों की रेंज आ गई, ठीक है, ये सौ पॉइंटों की रेंज है ऊपर से लेके नीचे तक, ठीक है, ये सौ पॉइंटों की आपको रेंज यहाँ पे दिखाई दे रही है। मैं इस जगह एरो लगा देता हूँ जिससे आपको समझ में आए ये आपको सौ पॉइंटों की रेंज है। अगर ये इसके नीचे देखिए यहाँ पे कंसर्ट किया, कंसर्ट किया, कंसर्ट किया और फिर नीचे ब्रेक कर दिया, जो कि अभी तक देखिए ब्रेक नहीं किया है, यहाँ पे कहीं पे ब्रेक कर दिया, किसके नीचे, आपका उनतालीस सात सौ के नीचे। अब इसमें कंडीशन क्या है, कंडीशन एक ही है इसमें कि जो आपका पंद्रह मिनट का चार्ट है, देखिए यहाँ पे मैं कौन सा चार्ट देखा हूँ, पंद्रह मिनट का चार्ट देखा हूँ, ठीक है। जो पंद्रह मिनट का चार्ट है ये आपका रेड कैंडल बना, ऊपर ओपनिंग नीचे क्लोजिंग, तो ये नीचे क्लोजिंग देना चाहिए किस प्राइस के नीचे, उनतालीस सात सौ के नीचे। तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, पुट की पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। बस कंडीशन देखिए समझिए, उनतालीस सात सौ के नीचे जाने दीजिए इंटरडे में, ठीक है, गैप के साथ नहीं जाना है, इंटरडे में जाना है। इंटरडे में देखो कैसे आता है, एक प्राइस है, ऊपर से नीचे आया, कंसोर्ट करा, समय बिता रहा है और फिर नीचे निकल गया, ठीक है। किसके नीचे निकल गया, फिर से बता देता हूँ, उनतालीस सात सौ के नीचे निकल गया। तो हम इसमें पीई बाइंग करके चल सकते हैं, कैंडल नीचे ओपन होना चाहिए। फिर देखिए इसमें टारगेट क्या होगा, अब इसमें टारगेट आपको 300 से लेके 400 पॉइंटों के टारगेट देखने को मिलेंगे। तो पहला टारगेट तो बात करते हैं इस जगह उनतालीस हज़ार छः सौ का। दूसरे टारगेट की बात करते हैं जगह उनतालीस हज़ार पाँच सौ पचास का। और लास्ट टारगेट की बात करते हैं जगह उनतालीस हज़ार नीचे की साइड तीन सौ पचास का, ठीक है। इन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम कर सकते हैं। अब देखिए 350 तक ही मैंने क्यों टारगेट दिए, इस लेवल तक ही क्यों दिए, क्योंकि फिर नीचे की साइड आपको एक सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, तो फिर नीचे से रिकवरी आपको देखने को मिल सकती है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका जो भी सवाल है मुझे कमेंट कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।